जै श्रीक्रिश्ना, पंचांग की अनुसार पोस पूर्णिमा के बाद हिंदू कलेंडर का 11 महीना माग शुरू हो जाएगा माग का महीना पहले माद का महीना कहलाता था माद अर्थाथ श्रीक्रिश्न का एक स्वरू मादव जिससे इसका संबंध है माग महीना 26 जनवरी 2024 से सुरू हो रहा है वहीं इसकी समाप्ती 24 फरवरी माग पूर्णिमा के दिन होगी माग मास के दोरान भगवान विश्नो के मंत्रों ओम मादवाय नमः इसके अलावा ओम नमो भगवते बासु देवाय नमः इन मंत्रों का जाप करना चाहिए साथी माग महीने के दोरान स्नान एवं दान का भी विशेशी महत्त होता है माग मास में किये गएकारिय का फल कई जन्मों तक मिलता है यहीं वजय है कि माग महिने में श्री क्रिस्न सूर्यदेव की पूजा गंगासनान एवं जरुवत मंदों को दान देने का विशेश महत्व है माग के महिने में प्रियागराज के संगम तट पर गंगासनान करने का विधान है इससे कभी भी नहीं खत्म होने वाला पुन्य प्राप्त होता है एक महा तक लोग महा पर कलप पास करते हैं पदम पुराण में माग मास के महत्ट को बताते हुए कहा गया है कि श्रीहरे विश्णु को पूजा से उत्मी प्रसंता नहीं होती जितनी इस महा में गंगा स्नान से होती है पोराणिक कथा के अनुसार माग मास में गोतम रिषी ने इंदर देव को श्राप दिया था इंदर ने प्रहश्चित करने के लिए माग महा में गंगा स्नान किया इसके बाद इंद्रदेव को गोतम रिषी के श्राप से मुक्ति मिल गई थी माग के दोरान सबसे ज़्यादा प्रियाग में गंगा और यमना के संगम पर स्नान पुन्यकारी माना गया है श्राम देवता भी इस दोरान प्रियागराज में आते हैं एवं वहाँ पर स्नान करते हैं ऐसा कहा भी गया है कि माग मा से गंगा यमना संगमे ब्रह्मा विष्णु महादेव रुद्रादित्य मरूदना अर्थात ब्रह्मा, विश्णु, महादेव, रुद्र, आधित्य तथा मरूदन माग महिने में गंगा और यमना के संगम पर गमन करते हैं लेकिन जो लोग प्रियाकरा जाकर लाब नहीं उठा सकते, उन्हें अपने घर पर ही पानी में गंगा जल डालकर उससे स्नान करना चाहिए, एवं भगवान की पूजा अर्चना करके लाब उठाना चाहिए जो लोग पूरे महीने भर माग स्नान नहीं कर सके या माग के महीने में बाकी नीमों का पालन ना कर सके उन लोगों को महीने में तीन बार अथवा एक बार कम से कम माग स्नान करके लाब जरूर उठाना चाहिए माग में किये गए तीन स्थान भी दस हजार अश्वमेग यग के समान फल देने वाले माने गए हैं इससे व्यक्ति को हर तरह की सिद्धी और हर छेतर में विजय मिलती है जैसा कि आपको अभी बताया था माग के महिने में कलपवास का विशेश महत्व है दरसल माग के दोरान गंगा यमना के संगम तट पर निवास करने को कलपवास कहते हैं वहाँ पर बड़े बड़े साधूसंत रहकर वेद्ध यग्य इत्यादी कारिये करते हैं अपने अपने मत से कुछ लोग ये कलपवास पोस महा के शुकल पक्ष की एकादसी से शुरू करके माग महा के शुकल पक्ष की एकादसी तक रखते हैं वही कुछ लोग यहाँ पर पोस पूर्णिमा से लेकर माग महा के पूर्णिमा तक कलपवास रखते हैं माग के महिने में विशेशकर की माग पूरिमा के दिन जो व्यक्ति किसी सुपात्र ब्रहमन को ब्रहम वैवरत पुरान का दान करता है उसे ब्रहमलोग की प्राप्ति होती है इसके साथ ही जो व्यक्ति माग में ब्रहम वैवरत पुरान का पाठ करता है या माग मास का महातम में पड़ता है उस व्यक्ति को जीवन में लाब ही लाब मिलता है माग महा में तिल दान का भी विसेशी महत होता है इस महिने में जो भी व्यक्ति तपस्वियों को या ब्रहमनों को तिल का दान करता है वें बड़े ही आनंद से जीवन बिताता है तिल के अलावा इस महिने में काले तिलों से हवन करना चाहिए साथी अपने पित्रों की शानती के लिए भी किसी पवित्र स्थान पर पिक्त्रों को तरपन करके लाब उठाना चाहिए। माग के महिने में अन, वस्त्र, तिल, गुड, कंबल, घी, भगवत गीता, गेहुं एवं जल का दान, साथी सोना दान करना भी बहुत ही शुब माना गया है। माग के महिने में देर तक नहीं सोना चाहिए, एवं रोजाना स्नान करना चाहिए। तला हुआ भोजन नहीं करना चाहिए, बिस्तर का त्याग करके जमीन पर सोना चाहिए। माग के महिने में मूली एवं धनिये से परेज रखने चाहिए। माग मास का संबन श्रीक्रशन के म माधव रूप से है ऐसे में रोज काना जी की पूजा करनी चाहिए वे प्रती दिन मधुरास्टक का पाठ करने से दो समाप्त होते हैं वहीं भगवत गीता का पाठ करने से घर में सुक्षान्ति आती है माग के महिने में तिल का प्रयोग 6 तरीके से करना चाहिए तिल को पानी भगवान को लगाना चाहिए, पुराणों की अनुसार ऐसा करने पर मनुष्य को आरोग्य, एस्वर्य एवं धन की प्राप्ति होती है, माग मास के दोरान तुलसी माता की पुजा भी अवश्य करनी चाहिए, एवं भगवान श्रीहरी विश्णू या काना जी को भोग में दूरी बना कर रखनी चाहिए, माग मास में किसी का अपमान नहीं करें, एवं किसी को अपशब्द ना कहें, माग मास में पूर्णिमा, अमावश्य और एकादसी इन विशेश दिनों पर पवित्र नदियों में स्नान करने से व्यक्ति के सभी पापो का नास होता है, यदि आप किसी पवित्र नदिया सरोवर में स्नान नहीं कर सकें, तो अपने घर पर इपानी में गंगा जल डाल कर पूरे माग मास मान करें, यदि पूरे माग महा में स्नान ना कर सकें, तो विशेश दिथियों पर स्नान अवश्य ही करना चाहिए, इस महा में हर गुरुवार के दिन विश्णु सहस्तर नाम का पाठ करने से घरमें सुक एवं सम्रध्धि में व्रध्धी होती है माघ महां में कलपवास करना चाहते हैं तो आपको इसके शूरुवात मातुलसी और भगवान शालेग्राम की पूजा करके फिर करनी चाहिए माग माहा में 29 जनवरी सोमवार के दिन सकट चोद या लंबोदर संकस्टी चतुर्थी का वरत पड़ेगा वहीं 6 फरवरी मंगलवार के दिन 60 तिलाई का दशी का वरत रखा जाएगा माग मास में 9 फरवरी 2024 के दिन मोनी अमाव पूजा करते हैं उस टाइम के लिए व्रत रख सकते हैं वहीं माग महा में दस फरवरी शनिवार के दिन गुप नवरात्री का आरम भोगा गुप नवरात्री में 10 महा विद्याओं की पूजा की जाती है एमन्गुप नवरात्रिया सब से छुपाकर गुप्त तरीके से की जाती है वहीं 18 फरवरी 2024 के दिन गुप नवरात्री की समाप्ति होगी इस बार माग महा में 20 फरवरी 2024 मंगलवार के दिन जया एक अदश्य का व्रत रखा जाएगा वहीं 24 फरवरी 2024 शनिवार के दिन माग पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा माग महा में शुकल पक्ष की पंचमिति थी इस बार 14 फरवरी 2024 बुद्धवार के दिन है इस दिन मा सरस्वती का जनमोट्सव मनाया जाएगा जिसे की वसंत पंचमि के नाम से जाना जाता है इस दिन माता की विदी विदान से पूजा करके मा को प्रसन किया जाता है मा सरस्वती हमें ज्ञान का वर्दान देती है साथ ही जीवन में समस्त सुख एवं वैभव की प्राप्ति होती है आप इस तरह से मागस्नान एवं इसके नियमों का पालन कर सकते हैं उमीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को शियर करें